अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे दोस्तों, ये वीडियो जो मैं अभी बना रहा हूँ ये मैं वीडियो नहीं बनाता, लेकिन बनाने का मेन कारण पता क्या है, तो मैं आपको कारण बताता हूँ। ये आप स्क्रीनशॉट देखो, जैसा कि आपको मैंने पिछले पंद्रह दिन पहले या दस दिन पहले या हाँ हो सकता है पंद्रह बीस दिन पहले बताया था कि सऊदी अरब ने इंडिया से दवाई मंगाई है कोरोना वैक्सीन की, थ्री मिलियन दवाई मंगाई थी, शायद तीस लाख दवा। तो इंडियन एम्बेसी ने वही ट्वीट करके बताया है कि three million dose of the Oxford AstraZeneca vaccine manufactured by Serum Institute of India arrived in the kingdom. तो तीस लाख दवा आ चुका है सऊदी अरब में और सात मिलियन मतलब सत्तर लाख दवा और आएगा कुछ दिनों के बाद। इन्होंने नीचे में और लिखा है reflecting the strong strategic partnership between the two countries, जिसमें हैशटैग वैक्सीन मैत्री, at the rate doctor Jaishankar, at the rate M E A India. और नीचे में जो ट्वीट देख रहे हो, तौफीक अल रबैया जो सऊदी अरब के स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने ये अरबिक में लिखा था, दो दिन पहले का ये ट्वीट है। तो ये जो ट्वीट आपको मैं बता रहा हूँ ये अठारह फरवरी के शाम को छह बजकर सोलह मिनट पर किया गया है। आपको इंडियन एम्बेसी के ट्विटर अकाउंट पर मिल जाएगा। जैसा कि मैंने आपको कहा कि इंडियन एम्बेसी ने कहा था कि दवाई के बारे में बातचीत चल रही है, तो चल रही है, दवाई आ चुकी सऊदी अरब में। बहुत ही प्राउडली अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड है भाई, हमारे इंडिया से दवाई आई है सऊदी अरब में। हमें खुशी है कि हमारे इंडिया की दवा पूरे दुनिया में चौबीस पच्चीस देशों में भेजा जा रहा है और सबको दवा की जरूरत है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तक कि इतना बड़ा देश सऊदी अरब, वो भी हमारे इंडिया से दवाई लिया है। देखो दवा की बातचीत तक ठीक है, लेकिन अभी मैं ये क्यों बोल रहा हूँ बार बार ये बात की मैं क्यों वीडियो बना रहा हूँ, दवा तक तो बात ठीक है, लेकिन इनको जोर थोड़ा सा भी फिक्र लगा कि जो दुबई में फंसे हुए हैं या फिर इंडिया में फंसे हुए हैं, जो लोग छुट्टी में हैं दुबई में, सऊदी में, सऊदी में जो लोग काम करते हुए उन पर भी थोड़ी बातचीत कर ले। स्पेशल स्पेशल टीम अगर बनाया जाए, जो लोग सऊदी आना चाहते हैं इंडिया से या जो लोग दुबई में फंसे हैं, तो क्या वो लोग नहीं आ सकते? दवाई आ चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इतना बड़ा दवा का खेप मंगाया इन लोगों ने, तो क्या इंडिया वाले मुंह खोल के मुंह फाड़ के नहीं बोल सकते थे? इंडिया की जो गवर्नमेंट है मुंह फाड़ के एम्बेसी वाले नहीं बोल सकते थे कि हमारे जो लोग काम करते हैं उनको कम से कम आने का कोई सिस्टम किया जाए? बांग्लादेश से लोग आ रहे हैं और भी बहुत सारे कंट्रीज से लोग आ रहे हैं, जहां जहां बैन नहीं किया गया फ्लाइट वहां से लोग आ रहे हैं। ये बात अभी की नहीं है, पहले की मैं कह रहा हूं कि पहले भी अगर ये लोग सोचते तो कब के ना कब के नए वीजा वाले, पुराने वीजा वाले, छुट्टी वाले सब लोग वापस आ चुके होते, लेकिन ये लोग कोशिश ही नहीं करना चाहते। मालूम है क्यों? देखो ये दवाई का बिजनेस इतना बड़ा बिजनेस है, वो हम लोगों के सैलरी से क्या इन लोगों को फर्क पड़ता है, लेकिन इन लोगों को ये नहीं मालूम है कि हम लोग जो सैलरी कमाते हैं तो हम लोगों का कितना बड़ा हाथ है अपने इंडिया की इकोनॉमी में।
आपको मैं बताऊं, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जो इमरान खान है, उन्होंने पता क्या बोला कि सऊदी अरब से सबसे ज्यादा पैसा भेजा गया पाकिस्तान में। अब सोचो उनको कैसे मालूम कि सऊदी अरब से सबसे ज्यादा पैसा आया पाकिस्तान में। उसी तरीके से हमारा जो पैसा यहाँ जब भेजते हैं इंडिया में, वो भी पैसा सबसे ज्यादा पूरे गल्फ कंट्री से सबसे ज्यादा पैसा सऊदी अरब से हम लोग भेजते हैं इंडिया। इन लोगों को थोड़ा सा ही फिक्र नहीं है। देखो सऊदी गवर्नमेंट को जब तक इंडियन गवर्नमेंट नहीं बोलेगी कुछ भी तब तक वो सुनेंगे नहीं। देखो इंडियन गवर्नमेंट ने शुरू से कहा हम बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, अरे बात करते करते इन लोगों ने तो 2020 भी खत्म कर दिया। 2021 चालू हो रहा है, ये फरवरी गुजर जाएगा, अब मालूम नहीं मार्च होता है अप्रैल होता है, कब होता है नहीं होता है। लेकिन इन लोगों ने खुलकर बात की, एक बार भी बात नहीं हुई। सारे देश के लोगों ने अपनी अपनी फ्लाइटें खोली, अपने अपने लोगों को बुलाया, अपने अपने लोग आकर के यहाँ पे काम भी किए, लेकिन सिर्फ एक इंडिया पिछड़ा का पिछड़ा रह गया। जबकि देखा जाए तो कोरोना वायरस का पूरा वैक्सीन इंडिया ने बना लिया, हर देश में पहुंचा भी रहा है। सऊदी अरब को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इस बारे में क्या कह सकते हो? देखो एक बात की तो मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ भाई, मैं मुझे प्राउड है कि इंडिया की दवा सऊदी अरब आई, पहुंच गई, अब सब लोगों को लगना शुरू हो जाएगा और सत्तर लाख दवा आएगा, मतलब कि टोटल एक करोड़, आगे चल के और भी दवा आएगा। लेकिन इनको थोड़ा सा भी ध्यान नहीं है कि हमारे जो लोग सऊदी में काम करते हैं उनके लिए भी थोड़ा सा भी एक छोटा सा भी अगर सोर्स लगाया जाए तो लोग आ सकते हैं। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट या सऊदी गवर्नमेंट दोनों की बातचीत सिर्फ दवाई तक है, बाकी आगे आगे का कोई पार्टनरशिप नहीं है। ठीक है, आप लोग क्या कमेंट करना चाहोगे? देखो ये मेरा विचार था जो मैंने भी आपको बताया, ये मेरी सोच थी जो मैंने आपको बताई। अब कई भाई यहाँ पे हिंदू मुस्लिम मत करने लगे ना, कमेंट करके बताना आप लोग। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।